संघर्ष में आदमी अकेला होता है, सफलता में दुनिया उसके साथ होती है। जिस जिस पर यह जग हंसा है उसी ने इतिहास रचा है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 23 अगस्त और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो के PDF फाइल के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं और वहां पे करेन्ट अफेयर्स की बहुत सारी वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय शूटर कौन बन गई हैं? दोस्तों इसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राही सरनोबत। ठीक है, देखिए दोस्तों शूटर राही सरनोबत ने इंडोनेशिया में एशियाई खेल 2018 में महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा जीती है और इसके साथ वह एशियाई खेलों के इतिहास में स्वर्ण जीतने वाली यानी गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं। कितने मीटर पिस्टल स्पर्धा में? यहाँ पे याद रखिएगा 25 मीटर। ठीक है, 25 मीटर में। आपको बता दें कि राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक जीतने वाले मनु भाकर ने इस कार्यक्रम में छठे स्थान पर रही हैं। ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों बात करें विनेश फोगट की, तो विनेश फोगट ने हाल ही में दोस्तों यानी 2 दिन पहले इन्होंने जो है तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई है। इन्होंने आपको बता दें कि महिला कुश्ती में 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में इन्होंने जापान की यूकी आयरी को हराया है। किसको हराया है? जापान की यूकी आयरी को हराकर ये जो तो एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। इसके अलावा बजरंग पूनिया जो तो इन्होंने जो तो एशियन गेम्स में ये पहले पदक प्राप्त करता थे भारत की तरफ से, ठीक है, एशियन गेम्स 2018 में। तो इन्होंने किसको हराया था? जापान के दाइची ताकातानी को हराया था और भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक इन्होंने प्राप्त किया था। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, तीनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ यहाँ पे बात करें कमलजीत संधू की, तो इनसे रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। कमलजीत संधू से रिलेटेड, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो वो थी कमलजीत संधू। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? कमलजीत संधू थी। यहाँ पे एशियन गेम्स के बारे में आपको थोड़ा सा बता दें तो दोस्तों, इससे पहले मैं कई बार रिपीट कर चुका हूँ, लेकिन एक बार और रिवाइज कर दूँ, बिल्कुल आपको कंठस्थ हो जाएगा, बिल्कुल एग्जाम में आप गलती नहीं करेंगे। तो एशियाई खेल का प्रारंभ कब हुआ था? 4 मार्च 1951 को नई दिल्ली में हुआ था। कब हुआ था प्रारंभ? 4 मार्च 1951 को नई दिल्ली में। इससे पहले एशियन गेम्स कहाँ हुए थे? तो दोस्तों 2014 के एशियाई गेम्स हुआ था दक्षिण कोरिया के इंचियोन में। और अभी का कहाँ हो रहा है? तो इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग शहरों में हो रहा है। और अगला कहाँ पे होगा? नेक्स्ट जो होगा दोस्तों 2022 का कहाँ पे होगा? चीन के हांगझू शहर में होगा। ठीक है, और 2014 में भारत ने 57 मेडल के साथ पदक तालिका में 8वें स्थान पर था और पहले नंबर पर था चीन। यहाँ पे बात करें दोस्तों इंडोनेशिया की, तो राजधानी है यहाँ की जकार्ता।
और यहाँ के प्रेसिडेंट है जोको विडोडो। कौन है प्रेसिडेंट? जोको विडोडो। और जकार्ता में एक महत्वपूर्ण संस्थान का जो मुख्यालय है, कई बार आपको बता चुका हूँ, आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जकार्ता में, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। आसियान का फुल फॉर्म क्या है? Association of South East Asian Nations. क्या है? Association of South East Asian Nations. ASEAN की स्थापना कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आसियान की स्थापना हुई थी आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। कब हुई थी? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को स्थापना हुई थी, ठीक है। और आसियान का भी हाल ही में सम्मेलन कहाँ पे हुआ? तो आसियान का तैंतीसवां सम्मेलन हुआ दोस्तों दो हज़ार अठारह में सिंगापुर में। कहाँ पे हुआ? सिंगापुर में। समिट्स और सम्मेलन आपको बिल्कुल याद रखना है, पूछा जाता है। और अगला कहाँ पे होगा? तो आसियान का अगला सम्मेलन होगा 2019 में थाईलैंड में। ये चीज़ें आप बिल्कुल नोट कर लीजिए और रिवीजन जरूर करिए। मैं कई बार बोलता हूँ कि आप लोग रिवीजन करिए, आपको चीज़ें कंठस्थ हो जाएगी। बस पढ़ने से मतलब नहीं है, आपको एक सप्ताह में कम से कम तीन बार रिवीजन करना है और महीने में कम से कम पाँच से छः बार नोट्स बनाते चलिए, साथ में रिवीजन मस्ट है। किसी भी चीज़ को आप पढ़ते हैं तो उसको रिवीजन जरूर करिए अगले दिन या दो तीन दिन बाद, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताऊंगा, तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। और आप हमें डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ के लिए टाइम जरूर निकाला करें पंद्रह मिनट का। आपको मैं सारी चीज़ें करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ जीके का जो है पूरा कवर करा दूंगा, ठीक है। तो डेली आप ज़रूर देखा करिए। चलिए, तो एशियन गेम्स 2018 में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली महिला भारतीय शूटर कौन बन गई हैं? तो ये बन गई राही सरनोबत, इन्होंने 25 मीटर में जीता है, ठीक है। तो ये सारे आप फैक्ट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नो स्पिन किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? दोस्तों नो स्पिन किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शेन वॉर्न की, ठीक है, ऑप्शन बी राइट है। देखिए दोस्तों, महान स्पिन गेंदबाज जो थे शेन वॉर्न, इन्होंने अक्टूबर 2018 में प्रकाशित होने वाली नो स्पिन नामक अपनी आत्मकथा में अपने असाधारण क्रिकेट करियर और पिच से दूर अपने जीवन और कई अज्ञात तथ्यों के बारे में बात करेंगे। आपको बता दें कि नो स्पिन जो इनकी आत्मकथा है, वॉर्न की जुबानी सभी खबरों के पीछे की सत्य की कहानी है और इसके आसपास की कुछ स्थायी मिथकों और असत्यताओं को भी चुनौती देती है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों शेन वॉर्न के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के महान स्पिन गेंदबाज थे, ठीक है। और आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे सचिन तेंदुलकर की जो भी एक बहुत ही प्रसिद्ध आत्मकथा है, इसका नाम है playing it my way, playing it my way. इससे रिलेटेड भी बहुत क्वेश्चन पूछा गया है। तो सचिन तेंदुलकर की जो आत्मकथा का नाम है वह सच प्लेइंग इट माई वे. इसके जो ऑथर हैं वो सचिन तेंदुलकर और बोरिया मजूमदार। सचिन तेंदुलकर के साथ बोरिया मजूमदार भी इसके ऑथर हैं। और इस क्या नाम है बुक का? प्लेइंग इट माई वे, ठीक है। तो नो स्पिन किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो ये शेन वॉर्न की। यहाँ पे थोड़ा सा क्रिकेट की बात हो रही है तो क्रिकेट से रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपको बता दें क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? तो ये माना जाता है इंग्लैंड को। किसको? इंग्लैंड को। और दोस्तों आपको बता दें कि जो क्रिकेट का आईसीसी है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी जो सर्वोच्च संस्था है, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई यूएई में इसका मुख्यालय है। आईसीसी का मुख्यालय कहाँ पे? दुबई यूएई में। और आईसीसी को जो वर्तमान में चेयरमैन है वो है शशांक मनोहर। कौन है अध्यक्ष वर्तमान में? वो है शशांक मनोहर है। और वर्तमान सीईओ कौन है आईसीसी के? तो वो है David Richardson. Chief executive officer कौन है वर्तमान में आईसीसी के? तो वो है डेविड रिचर्डसन, ठीक है। और अगला जो वर्ल्ड कप होगा दोस्तों 2019 का, वो कहाँ पे होगा, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो अगला वर्ल्ड कप होगा क्रिकेट का, वो होगा इंग्लैंड के वेल्स में, ये प्रस्तावित है अगला, ठीक है। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। आज टारगेट रखते हैं दस हज़ार लाइक्स का। यदि वीडियो से आपको थोड़ी सी मदद मिलती है तो लाइक ज़रूर कर दिया करिए, उसे प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। आज वीडियो यदि आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में, ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, 281 एंड बियॉन्ड आत्मकथा किस भारतीय खिलाड़ी ने लिखी है? दोस्तों 281 एंड बियॉन्ड आत्मकथा जो तो ये लिख रहे हैं बी वी एस लक्ष्मण, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें क्रिकेट में अपनी कलाइयों के बेहतरीन प्रयोग के लिए प्रसिद्ध अनुभवी क्रिकेटर जो है वी वी एस लक्ष्मण ने 281 एंड बियॉन्ड नामक अपनी आत्मकथा लिखी है और यह पुस्तक जो है तो नवंबर में जारी की जाएगी। आपको बता दें पुस्तक वेस्टलैंड प्रकाशक द्वारा जारी की जाएगी। और इस पुस्तक का शीर्षक क्या है? इस पुस्तक का शीर्षक 2001 में ईडन गार्डन्स में जो है तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हैदराबाद में स्टाइलिस्ट द्वारा खेली गई वन टू एट्टी वन रनों की शानदार सीरीज की टर्निंग पारी से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पे एक और आत्मकथा आपको बता देता हूँ, टेस्ट ऑफ माई लाइफ, ये है युवराज सिंह की प्रसिद्ध आत्मकथा टेस्ट ऑफ माई लाइफ. और आपको बता दें कि सुनील गावस्कर की जो आत्मकथा है ऑटोबायोग्राफी है वो है सनी डेज, ठीक है। आत्मकथा सनी डेज सुनील गावस्कर की है, ठीक है। तो 281 एंड बियॉन्ड आत्मकथा किस भारतीय खिलाड़ी ने लिखी है? लिखी है वीवीएस लक्ष्मण ने। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में नया रायपुर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की गई है? तो छत्तीसगढ़ में जो नया रायपुर है वहाँ की राजधानी, उसका नाम बदलकर अटल नगर, ठीक है, अटल नगर रखने की घोषणा की गई है। यहाँ पे दोस्तों टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, माफ़ माफ़ कीजिएगा, अटल नगर होगा तो अटल नगर जो है तो नया नाम होगा, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का श्रद्धांजलि के रूप में जो है तो छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल ने नया रायपुर को अटल नगर के रूप में नामित करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और कैबिनेट की बैठक के बाद मुख्यमंत्री रमन सिंह ने घोषणा की है। और इसके अलावा बिलासपुर यूनिवर्सिटी जो है दोस्तों वहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय के रूप में जाना जाएगा, अटल बिहारी यूनिवर्सिटी के रूप में जाना जाएगा, जबकि जो नैरो गेज लाइन होती है उसको भी अटल पथ के रूप में जाना जाएगा, ठीक है। और नया रायपुर जो छत्तीसगढ़ की प्रस्तावित प्रशासनिक राजधानी है और आनंदीबेन पटेल छत्तीसगढ़ की वर्तमान गवर्नर है और इसके साथ साथ एमपी की गवर्नर है और छत्तीसगढ़ के अतिरिक्त प्रभार संभाल रही हैं, ठीक है। और अभी बलराम दास जी टंडन का हाल ही में निधन हो गया था पद पर रहते हुए, तो वहाँ का अतिरिक्त प्रभार आनंदीबेन पटेल संभाल रही हैं।
अभी बात करें दीनदयाल उपाध्याय नगर की दोस्तों, तो अभी रिसेंटली जो है तो मुगलसराय स्टेशन जो है, मुगलसराय जंक्शन, उसका नाम बदल कर रख दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय नगर। ठीक है, दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन रख दिया गया है मुगलसराय जंक्शन का। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ में नया रायपुर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की गई है? अटल नगर। चलिए अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स की सर्वाधिक भुगतान वाली महिला एथलीटों में शीर्ष स्थान पर कौन सी खिलाड़ी हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सेरेना विलियम्स, यानी ऑप्शन ए सेरेना विलियम्स। आपको बता दें फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित सर्वाधिक भुगतान महिला एथलीट 2018 की सूची के अनुसार सेरेना विलियम्स, जो कि 18.1 मिलियन डॉलर कमाई के साथ लगातार तीसरे वर्ष के लिए सर्वाधिक भुगतान वाली महिला एथलीट बनी है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2018 में अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाली डेन कैरोलिन वेजनिकी जो है तो संयुक्त कमाई इनकी 13 मिलियन डॉलर सूची में दूसरे स्थान पर रही है। ठीक है, सेकंड नंबर पर कौन है? डेन कैरोलिन वेजनियस्की। ठीक है, इसके अलावा जो भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं पीवी सिंधु 8.5 मिलियन डॉलर के साथ जो है दोस्तों वो कमाई पर सातवें स्थान पर है। तो ये आपको इंडिया का याद रखना है पीवी सिंधु के बारे में, सातवें स्थान पर है 8.5 मिलियन डॉलर के साथ। ठीक है, इसके अलावा आपको जो है टॉप फाइव बता देता हूँ। फर्स्ट नंबर पर आपको पता है सेरेना विलियम्स, सेकंड पर है डेन कैरोलिन, थर्ड पर है स्लोएन स्टेफेंस, फोर्थ पर है गार्बिने मुगुरुजा और फिफ्थ पर है मारिया शारापोवा। फिफ्थ पर है मारिया शारापोवा, फर्स्ट पर है सेरेना विलियम्स और सेवेंथ नंबर पर है Indian players PV Sindhu 8.5 million dollar के साथ। ठीक है, यहाँ पे फोर्ब्स की बात करें तो अमेरिकी बिजनेस पत्रिका है, इसकी स्थापना हुई थी 1917 में। कब हुई थी फोर्ब्स की स्थापना? 1917 में। और फोर्ब्स का जो मुख्यालय है वो है न्यूयॉर्क शहर यूएसए में। तो फोर्ब्स की सर्वाधिक भुगतान वाली महिला एथलीटों में शीर्ष स्थान पर है, टॉप पर कौन है? सेरेना विलियम्स है और सेवेंथ नंबर पर है पीवी सिंधु। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, चक्रवात चेतावनी केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? दोस्तों चक्रवात चेतावनी केंद्र जो है तो केरल में स्थापित किया जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि केंद्रीय विज्ञान मंत्रालय ने घोषणा की है कि केरल में एक चक्रवात चेतावनी केंद्र स्थापित करेगा और राज्य में एक और डोपलर रडार के साथ मौसम पूर्वानुमान को बढ़ावा देगा और नया केंद्र तिरुवनंतपुरम में स्थापित किया जाएगा। आपको बता दें कि वर्तमान में भारत मौसम विज्ञान केंद्र में केवल चेन्नई, विशाखापट्टनम, भुवनेश्वर, कोलकाता, अहमदाबाद और मुंबई में चक्रवात चेतावनी केंद्र है। तो चक्रवात चेतावनी केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था डब्ल्यू एच ओ विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2017 पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया? राइट आंसर था ऑप्शन डी एस के अरोड़ा को। लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का आंसर, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज का सवाल है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? तो मैं तो कई बार रिपीट कर चुका हूँ, तो आपको पक्का पता होगा, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा एक अच्छा सा कमेंट करके हौसला जरूर बढ़ाइएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, साथ ही Instagram पे follow कर लीजिए, वहाँ पे भी आपको बहुत सारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। सारे लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। ठीक है, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।